हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निदा और आज मैं आप सबको बताऊंगी बाल झड़ने और टूटने के रोकने के 10 आसान उपाय। बाल झड़ने से रोकने के लिए घरेलू उपाय हैं। बाल गिरने और टूटने का सबसे बड़ा कारण हमारी बदलती लाइफस्टाइल और खान पान है। इसके अलावा बालों को सही तरीके से देखभाल ना करने से भी बाल झड़ते हैं। आदमी हो या फिर औरत, बाल झड़ने की समस्या से सभी परेशान हैं। मौसम बदलने और जगह बदलने की वजह से भी कुछ लोगों को बाल झड़ने की प्रॉब्लम्स होती हैं। पर अगर बालों का झड़ना सामान्य से अधिक हो तो यह एक गंभीर समस्या है। इसी नुस्खे बता रहे हैं जिसके इस्तेमाल से बालों के टूटने और गिरने की समस्या से छुटकारा मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, जैतून के तेल को हल्का गर्म कर लें और इसमें 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर एक लेप बना लें और नहाने से 15 मिनट पहले बालों पर लगाएं। इस नुस्खे से बाल गिरना बंद हो जाएंगे। नंबर 2, अगर आपके बालों में रूसी यानी कि डैंड्रफ है और बाल झड़ते हैं तो कच्चे पपीते का लेप 10 से 15 मिनट तक लगा सकते हैं, इससे आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। नंबर 3, मेहंदी में भरपूर पोषक तत्व होते हैं जो बालों के लिए अच्छे होते हैं। मेहंदी को अंडे में मिलाकर लगाने से फ़ायदा मिलता है। नंबर 4, शहद से भी Hair fall रोका जा सकता है। 1 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस मिलाकर बालों पर लगाएं और आधे घंटे बाद धो लें। ये उपाय हफ्ते में एक बार करने से बालों का गिरना कम हो जाएगा। शहद में दालचीनी मिलाकर लगाने से भी बालों का झड़ना बंद हो जाता है। नंबर 5, दूध या दही से थोड़ा बेसन मिलाकर घोल बना लें और इससे बालों को धोएं। इससे बालों में चमक आएगी और बालों का गिरना भी बंद हो जाएगा। नंबर 6, बहुत से लोगों को बाल झड़ने की शिकायत गलत खाने पीने के कारण भी होती है। तले हुए मसालेदार खाने में पोषक तत्वों की कमी होती है, जिसे खाने से हमारे शरीर को कैल्शियम, आयरन, जिंक, प्रोटीन और विटामिन नहीं मिल पाते, जो स्वस्थ बालों के लिए ज़रूरी होते हैं। इसलिए हरी सब्जियां, फल, सूखे मेवे, अंडे और दूध का यूज़ करना चाहिए। नंबर 7, दही का प्रयोग झड़ते बालों को रोकने का अच्छा घरेलू उपाय है। इससे बालों को ज़रूरी पोषक तत्व मिलते हैं। बालों को धोने के 1-1.5 घंटे पहले बालों में दही अच्छे से लगाएं और जब वह सूख जाएं तब धो लें। दही में थोड़ा नींबू का रस मिलाकर भी यूज़ कर सकते हैं। नींबू का रस और दही को मिलाकर एक लेप बना लें और नहाने से पहले बालों पर लगाना चाहिए। लेप लगाने के 1 से आधे घंटे बाद धो लें, बाल धो लें। इस उपाय से बालों का झड़ना कम हो जाएगा। नंबर 8, कई बार हमारे शरीर में रक्त का संचार ठीक से ना होने पर बालों को ज़रूरी पोषक तत्व नहीं मिल पाते हैं, जिस कारण बाल कमज़ोर होकर गिरने लगते हैं। रक्त का संचार ठीक होने के लिए योग और Exercise करना ज़रूरी होता है। इससे सिर के उन छिद्रों पर पोषक तत्व पहुंचते हैं जहां बाल उगते हैं। नंबर 9, बालों को लंबा करने और बालों का गिरना रोकने के लिए 7 दिनों में एक बार रोज़मेरी तेल से बालों की मालिश करें। नारियल का तेल भी बाल झड़ने से रोकने में काफ़ी असरदार होता है। नंबर 10, बालों में अंडा लगाने से बालों की जड़ें मजबूत होती हैं। बाल धोने से 1 घंटा पहले अंडा लगाएं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you. पसंद आई है तो लाइक ज़रूर।